तो यहां पर आपका इन्फोर्मेशन टेक्नलोजी का सिलेबस जो है उसके एकोडिंग काफी लोगों ने मुझसे पूछा था कि सर प्रैक्टिकल फाइल कब देने वाल है प्रैक्टिकल फाइल लिब्रा ओफिस के साथ काफी इंपोर्टन डोक्यूमेंट है तो लिजिए आज हम ये तयार करके आपके लिए लेकर क्या आया है तो इस वीडियो में मैं आपको बताओंगा कि प्रैक्टिकल फाइल में क्या कैं इंक्रूर्ड किया जाएगा कैसे रहेगा और इसका जो हर एक पार्ट है जैसे राइटर का पार्ट केल का पार्ट जो भी आप बोल रहे हैं बेस का पार्ट तो वो तीनों पार्ट कैसे बनेगे तो उसके separate वीडियो में आपके दूँगा पांच-पांच questions जो हमें करना है वो सब में explain करके दूँगा तो आज के इस वीडियो में हम सिफ देखेंगे कि इस तरीके से आप बनाएंगे क्या structure रहेगा और क्या-क्या चीज़े इसमें include करनी है तो सबसे पहले हम पूरा part C or D समढ़ लेते हैं syllabus में जो curriculum में part C or D दिया है वो ये इस तरीके से दिया है आप देख पाएंगे कि सबसे पहला आपका practical examination होगा तो ये internal रहता है तो जिस date पे fix हुआ होगा school के according तो उस दिन आपको practical exam देना है जिसमें आपको एक advanced documentation का question होगा 5 marks में मिलेगा दूसरा है advanced spreadsheet का question 5 marks में मिलेगा data pages 10 marks का होगा और आएंगे short time में तो total ये 20 और 10 मिला करके parts ये आपका बनाया है 30 marks का part d की बात करें तो उसमें एक तो project work है आप base में Libra office base में कोई project बना सकते हैं तो Libra office base का project भी बहुत जल्द दूँगा मैं आपको और field visit का report भी बना सकते हैं तो आप जो भी consider करते हैं आपके teacher या अगर आप teacher है तो आप अपने students को क्या देना चाहते तो उससे आपको idea लग जाएगा तो ये चीज़ें करनी होती है जिसका 10 mark होता है यहाँ जैसे लिखा है कि any interdisciplinary real world case study to be taken तो कोई भी real world case study आपको देना है और उसी topic को लेकर के आपको ये report बनाना है summarize data reports of same can be presented in base input should be taken using forms and output should be done using report using base, documentation of the case study should be presented using writer तो documentation writer में बनाना है और database का related forms और reports और query और tables जो भी है वो Libra Office बेज में बनेगा उसके बाद है portfolio और practical file जो अभी हम practical file के बात कर रहे हैं यहाँ पे तो वो practical file में सिधा लिखा है portfolio should contains printouts of the practical done using writer Kelsey and base with minimum five problems of each तो हर एक का 5-5 question होना चाहिए उससे ज्यादा भी है तो कोई problem नहीं है लेकिन 5 तो minimum होने चाहिए तो ये 5 questions कौन-कौन से होंगे मैं आने पहले वीडियो में आपको बताऊंगा तीनों के राइटर का Kelsey का और बेस का 5-5 questions किस तरीके से लिया जा सकता है तो ये करेंगे तो practical file हम आद देखेंगे इसका 10 और 10 marks तो 10 mark का practical file है तो वो कैसे बनेगा तो चलिए देखते हैं उसके initial pages पहले देखेंगे तो initial pages की बात करें तो practical file जैसे आप start करते हैं क्या होना चाहिए तो सबसे पहले तो ये cover page आप बना सकते हैं तो इसको मैं थोड़ा one page कर देता हूं ताकि आपको पूरा page दिखें तो ये पूरा page है तो इसमें आप देख पा रहा है कि practical file मैंने सबसे पहले निखा है practical file information technology class 10 और इस तरीके से आप लिख दीजे subject name, class name, session इसको आप अपने level से जैसे भी आप करना चाहते हैं वैसे कर सकते हैं format आप अपना बना सकते हैं hand written भी cover page होता है तो भी बना सकते हैं कोई दिकत ने file को आप जैसे भी decorate करना चाहें that's your choice लेकिन ये एक मैंने cover page छोटा सा बनाया है उसके बाद school लोगों यहाँ पर डाल सकते हैं अगर हो सकता है cbse का लोगों तो भी डाल सकते हैं उसके बाद school name and address student की details नीचे इस तरीके से role number name of student class information technology subject रहेगा और school का नाम तो यह आपके cover page में आएगा तो cover page सबसे पहले बनेगा यह आप अपने level पर भी बना सकते हैं मैंने एक demo एक sample तयार किया है इसका चलिए next practical file के बाद इसमें होता है आपका certificate certificate तो certificate की बाद करें तो इस तरीके का रहेगा तो इसमें क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए तो certificate सबसे पहले तो title आप कुछ भी डाल सकते हेडिंग उपर certificate ही रहेगा school का logo उपर लगा दीजिए उसके बाद है यह content जैसे लिया है this is to certify that name of student a student of class 10 section अगर है तो has successfully completed and submitted the practical file of information technology 402 as per the guidelines provided by CBSE in prescribed curriculum for academic year तो year यहां पे लिखा है the practical file has been evaluated and found correct in accordance with the guidelines provided by the board for academic year 24-25 the work has been completed and presented in satisfactory manner तो यह content रहेगा certificate का नीचे यह line एर कर दीजे number of practical certified आर कितने practical certified है तो basically 15 practical certified इसमें रहेगे तो 15 practicals हम करते है तो यह आएगा तो number of practical certified आर 15 वो लिखा है उसके बाद date रहेगा, examiner का sign रहेगा, school का stamp लगेगा और principal का sign रहेगा यह internally ही होता है तो इसमें और कुछ करने की जरूरत नहीं है next part है आपका index, तो index की बात करें तो index इस तरीके से बना दीजिए यह आपके पास इससे अच्छा idea है तो आप कर सकता है इसमें भी आपका creativity है तो जरूर यूज कीजिए तो इसमें आप कर सकते हैं मैंने यहाँ पे topic wise बना दिया है कि assignment, date, sign और serial number serial number में unit one के जो पास question है, unit one digital documentation के, तो creating apply styles, working with images, create and use templates, or table of contents के दो लिये है मैंने, ऐसे आप किसी भी particular चीज का दो ले सकते हैं, क्योंकि चार topic है, तो चार topic में से पास questions आपको लेने होंगे, तो कोई भी कर सकते हैं, image and graphics आप करेंगे, तो उसमें भी दो पार्ट बन जाएंग तो मैंने यहां एक advertisement लिया है, तो आप उसी सबसे ले सकते हैं, उसके बाद है, unit two electronic spreadsheets, तो इसमें तो topic ज्यादा है, और question पार्ट लेना है, तो इसमें topic छूट जाते हैं, तो यहां पे मैंने consolidated data, subtotal, creating cell reference, hyperlink and goal seek, इसमें से 5 question लिये हैं, इसके अलावा इसमें macro बचा है, share and review spreadsheet बचा है, goal seek, scenario यह बचा है, तो यहां कुछ चीज़ें बची हुई है, goal seek मैंने लिया है, scenario solver और वो दोनों बचा हुआ है, तो वैसे topic आप include करके बना सकते हैं, तो वो भी 5 question ले सकते हैं, उसके बाद है 5 question बेस के, जिसमें पहला create and edit tables using wizard है, दूसरा review data using query, query के through, query using criterion and sorting, क्र करेंगे, उसका question है, create forms in Libra office, creating reports in Libra office, तो इस तरीके से 5 question लिए है, तो 15 question यह है, date, तो date यहां पे जैसे topic यहां complete हुआ है, उस topic के according date यहां पे जरूर डलवाईए, मैंने यह कोई date example के तोर पे लिखे हैं सारे, तो आपका topic कब चला था, उस हिसाब से आप जैसे plan out किया होग teacher ने, तो teacher आपको बताएंगे, अगर आप student है, आप खुद teacher है, तो आप खुद decide कीजिए, कौन सा topic आपने कब करवाया था, उसके according यहां पे dates आ जाएंगे, और last में signature का column रहेगा, जहां पे आप sign करेंगे, teacher sign करेंगे, तो यह initial page इस इतने होंगे, अब practical file के उपर आते है तो सबसे पहले question यह है, तो question मैंने सबसे पहला ऐसा लिया है, create and apply style से, तो इस प्रकार से आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आप question लिखिए, तो यह पूरा question है, assignment one, यहां से यहां तक यह question है, question के बाद तूरंथी उसका solution लिखना होगा, तो मैंने तूरंथी उसका solution topic थे, वो मैंने इस प्रकार include किये है, और यहां पर solution के steps लिखे है, तो यहां पर basically writer और Kelsey में तो steps ही आएंगे, तो यह steps लिख दिये है, तो उस तरीके से जो जो question दिये है उपर, उसके सारे steps यहां पर मिलेंगे आपको, तो यह सारे steps आ गए, यह सारे steps है, steps के बाद जब steps ख दौनों accepted है, तो आप दौनों में से किसी में कराइए, या कुद कीजिए तो अच्छा रहेगा, लेकिन आपके teacher, जैसे बोलता है, वैसे कीजिए, मैं generally prefer करता हूँ handwritten, क्योंकि handwritten में students को खुड लिखना पड़ेगा, वो student खुड लिखेगा, अब वो देख के लिखे या प्रिंटेड कॉपी में student किसी का सिधा प्रिंट आउट लेकर क्या आपको देदेगा, उसमें उसकी मेहनत जीरो रहेगी, कोई एक ने बनाये, तो उसके उपर से 40 कॉपी बन सकती है, तो प्रिंटेड में ये थोड़ा disadvantage है, इसलिए handwritten, handwritten में हम उनको writing से भी पकड़ सकता ह तो ये एक अच्छा choice है, handwritten, तो इसमें handwritten से students लिखेंगे क्या, तो सबसे पहला part है, question properly लिखें, question को लिखने के बाद, उसके बाद solution के steps लिखें, और solution steps के बाद यहाँ पर उसका output paste कर दे, तो जो output computer में करके, जो करेंगे, उसका screenshot last में लगाएं, ये जैसे मैंने यहाँ प question, वो pen से project paper पे लिखें, उसका solution project paper पे लिखें, उसके बाद जो output है वो chip का दे, तो ये तीन चीजे रहेगी, यहाँ पर और ये तीन चीजे students को करनी होगी, अब यहाँ पर ये एक और चीज आती है, कि जैसे आप practical file कंड़क करते हैं, practical file लेते हैं, तो submission में भी आप सा ध्यान रखे कि जब submit होता है practical file तो उसको check करना होता है, तो आप भी उसके according properly किया है, कि नहीं किया है, हमारी जिम्मेदारी ये तो हमें देखना पड़ेगा, तो ये जिम्मेदारी को हम अच्छे से देखेंगे, check करेंगे, और करते ही है, हर बार की तरह, तो वैसे students का सारे steps नहीं लिखते हैं, कुछ चीज़े miss कर देते हैं, या तो कुछ चीज़े जान बुचेन, जान बुचकर नहीं करते, last time rush होता है, तो उसे में दे देते हैं, और ऐसे करके थमा देते हैं, निक करके थोड़ा बहुत, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, हम properly उसको दे, submission का date द punishment हो वैसा नहीं होता है, तो हम inform करें अपने जो भी, अपने authorities हैं, उनको जैसे vice principal है, या तो academic coordinator है, principal है, उनके द्वारा parents को inform करें, और उनका काम अच्छे से हम ले, बस वही है कि students काम करते रहे, practical printed में सिधा copy printout निकाल सकते हैं, तो यह गड़बर रहती है, तो इस कैसे हम च कुछ न कुछ सीखेंगे, तो यह है question one writer के लिए same way में आप देखें, तो इसमें तो सब question, steps और solution, तो यह advertisement में जो बनाया है मैंने, वो इस तरीके से है, उसके बाद है template का, तो template भी मैंने एक बनाया है, तो template time table के लिए बनाया है, तो यह आप कर सकता है, उसके बाद है table of contents, तो table of contents ही हाँ पे add किया है, उसके बाद table of contents दूसरा है जिसमें customization किया है, उसके बाद जो open office, sorry, open office ही मूँ पे आ जाता है, लिब्र office, Kelsey के साथ, जो भी हमने किये है practicals, वो इस तरीके से, इसमें भी सेम वही है, जिसमें steps है, step जहाँ formula है formula, वो आप लिख दिजिए, उसको properly लिखे और screenshot इस तरीके से लगाना होगा, तो यह है सारे, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यह मैं सारे आपको explain करके बताऊंगा, करके दिखाऊंगा, उसके बाद steps कैसे लिखे मैंने वो भी बताऊंगा, तो आपको idea आ जाएगा कि ऐसे question में क्या किया जा सकता है, तो इस सा इस तरीके से आप कर सकते हैं, यह देखे प्रैक्टिकल फाइल में, यह linking वाला है example, उसके बाद database यह गोलसिक का है, गोलसिक के बाद database का है, तो database में भी same जहाँ query है, वहाँ query, जहाँ steps है, वहाँ steps, लिखने है, तो वह मैंने लिख दिया है, screenshot भी अच्छे से लगा दिया ह मेरे हिसाब से है, और मैं वही prefer करता हूँ कि hand return हो तो अच्छा हो, क्योंकि student इसमें अपने efforts डलते हैं, तो इस तरीके से होगा, copy भी करेंगे, लेकिन उनके अपने efforts तो हो नहीं वाले भी, उसके मिरा नहीं चलेगा, और ऐसा भी कर सकते है कि student अगर submit करते हैं, तो हर file में चाहे table भले एक ही हो, लेकिन data अपने ही सबसे डाले, तो उसमें भी change हो जाएगा, question में जो होता है, data जो होता है, वो data किसी ने अपने खुद के नाम डाले तो और दूसरे नाम डालेगा, तो ऐसे करके करेंगे, तो same नहीं होना चाहिए, same अगर होगा, तो reject करके वापस कर है, और group में कुछ students का group महाँ पर divide करके, group में check करें, तो अच्छा काम हो सकता है, तो यह एक मेरा suggestion है, कि students भी अच्छे से काम करें, और हम भी, हम जो कराता है काम, उसका हमें भी थोड़ा satisfaction मिले, तो यह हमारे लिए एक तरीका रहेगा, आप ऐसे कर सकते हैं, तो यह देखे से आप कर सकते हैं, यह देखे, सारे headings वगेरा इसमें use किया हुआ है, तो यह आ जाएगा, तो यह है आपका practical file, I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा, practical file यहाँ पर इसका जो link है, मैं आपको description में देने वाला हूँ, वहाँ जा करके download कर सकते हैं, आप reference के लिए, और इसको आप अपने school के हिसाब से अपने school में जो जो questions मिले है, उसके हिसाब से आप convert करके बना सकता है, इसको as a reference यूज कीजिए, same to same सिधा print out देके submit मत कीजिए, आप अपना inputs डाले, अपना efforts डाले, और जो जो topics आपड़े हैं, उस topic के according कीजिए उसको, तो I hope आपको वीडियो पस इजिए, इजकर आपए हैं, और जे क्यों उसके हिसाब से आपको आपने school के मत की लिए जापने school के वीडियो, इसके हिसा चिका हैं, तो जो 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 कु tut Сам SnBT रहुत हैं.. झाल झाल